आज हम पढ़ने वाले हैं Transportation problem, जो गेट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे क्वेश्चंस एक दो आते ही हैं। सबसे पहले देखिए कितने प्रकार के Transportation problem होते हैं। तो दो प्रकार के Transportation problem होते हैं। बैलेंस्ड Transportation problem, जिसमें आपका डिमांड जितना रहता है उतना अपने पास सप्लाई अवेलेबल रहता है, means supply is equal to demand. जब बराबर होते हैं सप्लाई और डिमांड तो उसे कहते हैं बैलेंस्ड Transportation problem. और दूसरा है अनबैलेंस्ड Transportation problem, जब सप्लाई और डिमांड सेम नहीं होंगे, मतलब या तो कभी डिमांड ज़्यादा रहेगा सप्लाई अपने पास कम रहेगा, या कभी सप्लाई ज़्यादा रहेगा डिमांड अपने पास कम रहेगा, तो उसे हम अनबैलेंस्ड Transportation problem कहते हैं। वो आगे अपन पढ़ेंगे कि इसे कैसे सॉल्व करना है और इसे कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले देखिए मेथड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, कितने मेथड है आपको ट्रांसपोर्टेशन के? तीन मेथड होते हैं हमारे। तो सबसे पहला है north west corner rule, दूसरा है मैट्रिक्स मिनिमम मेथड जिसे हम लीस्ट कॉस्ट सेल मेथड भी कहते हैं, और तीसरा वोगेल अप्रोक्सीमेशन मेथड है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे north west corner rule. North west corner rule में अपने को देखिए, ये मैंने एक simple सा क्वेश्चन दिया है नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल का। नॉर्थ वेस्ट से जैसे आपको समझ में आ रहा है, नॉर्थ वेस्ट का क्या होता है, इसमें देखेंगे आप नॉर्थ वेस्ट क्या है, ये नॉर्थ वेस्ट, यहाँ से अपने को सॉल्यूशन करना चालू करना है। इसमें देखिए सप्लाई दिया है 400, 300, 400, 100, 1 2 3 सोर्सेस हैं, उनसे 400, 300 और 400 सप्लाई मिलेगा। और ABC destination है जहां हमारा सप्लाई जाएगा, उनका डिमांड है 250 का, 350 का, 500 का। तो सबसे पहले अपन चेक करेंगे कि ये बैलेंस Transportation problem है कि नहीं। उसको चेक करने के लिए अपन सप्लाई को सम करो और डिमांड को सम करो। अगर दोनों सेम आया तो अपना क्या है, ये बैलेंस Transportation problem. तो देखिए 4 3 7 4 1100, इसे सम करते हैं तो हमारा आ रहा है 1100। और इससे अगर हम सम करेंगे 5 3 8 2 10 और 5 50 50 1100, मतलब डिमांड को सम करने से भी 1100 आ रहा है और सप्लाई को भी सम करने से 1100 आ रहा है। इसका मतलब हमारा ये प्रॉब्लम बैलेंस्ड है। तो जब हम इसे सॉल्व करना चालू करेंगे तो सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट वाले को कॉलम को उठाएंगे। तो देखिए ये रो कहलाएगा, first row, second row, third row, first column, second column, third column. तो सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट को हम उठाएंगे। तो उसमें देखिए अपन सबसे पहले ये देखेंगे कि इसका डिमांड कितना है। इसका डिमांड है 250 और इसको सप्लाई कितना दे सकता है सोर्स, 400। अपने को चाहिए सिर्फ 250 और दे सकता है 400। तो सबसे पहले हम इसमें 250 चाहिए, 400 दे सकता है। इस 400 में से अपन ले लेंगे 250।
तो यहाँ अपन 250 इससे ले लिए, तो इससे जब 400 से 250 हटाएंगे, 400 से 250 इसने ले लिया तो बचा कितना, इसके 150। 400 से 250 चला गया तो इसमें 150 बचा। अब इसे काट दो आप, और इसका देखिए 250 चाहिए था और इसको 250 पूरा मिल गया है, तो इसको अपन यहाँ 0 लिख देते हैं कि अब इसे नहीं चाहिए। तो ये 250 ये भी कट गया। तो फिर क्या इस कॉलम का अपना खेल ख़त्म हो गया। अब इस कॉलम को अपन को कुछ नहीं देखना है, इसलिए इसे ऐसे एक लाइन खींच दो ताकि इसे अब हमें देखना ही नहीं है। ये अपना एक कॉलम का हो गया। फिर नॉर्थ वेस्ट जैसा कहलाता है, तो फिर अपन क्या करेंगे, इस 17 को लेंगे, इधर से नीचे तरफ आते जाएंगे, जैसे जैसे अपना होते जाएगा वैसे इधर से नीचे तरफ आते जाएंगे। फिर 17 में देखो आपको डिमांड में कितना है, 350, और ये दे कितना सकता है, 150। तो अगर पहला कॉलम से सोर्स अपने को कितना दे सकता है, 150, जो 150 अपना बचा उसको 250 देने के बाद, और इसका डिमांड है 350, तो इस सोर्स से अपन ले लेंगे कितना, 150। इससे 150 ले लिए तो ये 150 भी अपना कट गया। इसमें सोर्स अपना सप्लाई अब ये 0 कर सकता है, और इसने 150 ले लिया, 150 ले लिया तो यहाँ 150 350 में से 150 पूरा हो चुका है, तो 350 में से 150 उसने पहले सोर्स से ले लिया, तो यहाँ बचा आपका 200। मतलब 200 डिमांड अभी भी इसे चाहिए, जबकि इसे 350 चाहिए था, अब इसे 200 चाहिए क्योंकि इसने 150 पहले सप्लाई से ले लिया है। फिर इसे क्या करेंगे अपन, ऊपर वाले रो को काट देंगे कि अब उससे हमें कोई मतलब नहीं। अब हम आगे बढ़ेंगे तो ये जैसे नॉर्थ वेस्ट से नीचे आ रहे हैं तो उसके बाद 10 आएगा। 10 में अपन को क्या चाहिए, देखिए 300 आपका सोर्स सप्लाई दे सकता है और 200 कितना है, डिमांड है। तो आप इसमें 200 डिमांड है और 300 200 300 ज़्यादा होता है और इसे 200 चाहिए, तो इसे क्या आप 200 सप्लाई इससे ले लीजिए। तो 200 इसमें चला गया तो इधर क्या बचा, 100। मतलब अब इधर 300 में से इसने 200 इसे सप्लाई कर दिया तो इसके पास बचा 100, और इससे 200 का चाहिए था, 200 मिल गया तो इसको अब 0 चाहिए, अब इसे नहीं चाहिए। तो इस कॉलम को भी अपन क्या करते हैं, काट देते हैं। इस कॉलम का भी खेल अब ख़त्म हो गया। अब नॉर्थ वेस्ट जैसे मैंने बताया यहाँ से नीचे आते जाते हैं तो अपने को चाहिए, अब 18 में जाएंगे। 18 में देखिए क्या है, इसे इस कॉलम को 500 डिमांड है और ये 18 वाला कितना सप्लाई दे सकता है, 100। तो इससे अपन 100 ले लेते हैं, तो ये 0 हो गया आपका, 100 चला गया तो ये 0 हो गया। तो इस रो को अपन काट देंगे। अब बचा सिर्फ और सिर्फ ये, इसने 100 इससे ले लिया था, इसको अब चाहिए 400, ठीक है। अब 16 वाले में देखिए इस कॉलम में 400 आपका सप्लाई बचा, 400 डिमांड बचा, तो इससे अपन ले लेंगे 400 और ये 400 ये भी कट गया तो 0। देखिए 0 0 डिमांड पूरा हो गया आपका और यहाँ सप्लाई भी पूरा चला गया। फिर क्या करेंगे अपन, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन निकालेंगे। फिर निकाला हमने कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। तो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कैसे निकालेंगे, जिस जिस कॉलम में आपका एलोकेट हुआ है उस उस कॉलम को आप मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए जैसे 25, इसमें देखिए 25 इंटू 250 करेंगे, 25 इंटू 250 प्लस इसमें क्या करेंगे 17 इंटू 150, 17 इंटू 150 प्लस इसमें क्या करेंगे 200 इंटू 10, 200 इंटू 10, फिर प्लस इसमें करेंगे 18 इंटू 100, 18 इंटू 100 प्लस इसमें करेंगे 16 इंटू 400, 16 इंटू 400। मतलब जिस कॉलम में आपका जो आएगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक, तो इसको जब मल्टीप्लाई आप करोगे तो जब आप कैलकुलेटर से कर लेना तो इसका आंसर आ रहा है 19,000, 19,000 इसका आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा 19,000। इसी तरह से आप और भी क्वेश्चन अपने से प्रैक्टिस कर सकते हो।
तो ये मेथड हमने पढ़ा नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर रूल। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे मैट्रिक्स मिनिमम मेथड, जिसे लीस्ट कॉस्ट सेल मेथड भी कहा जाता है।